Welcome to next exam. आज है 29 अगस्त 2022 और 29 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में निर्मित सबसे बड़े तरल हाइड्रोजन टैंक को किस देश में भेजा गया है? तो अभी अपने देश भारत में निर्मित सबसे बड़े तरल हाइड्रोजन टैंक को साउथ कोरिया भेजा गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में क्रायोजेनिक उपकरण और समाधान बनाने वाली एक कंपनी है आयनोक्सवा, और इसी ने ये सबसे बड़ा तरल हाइड्रोजन टैंक भारत में बनाया है और अब इस टैंक को साउथ कोरिया भेजा है। अच्छा, ये सबसे बड़ा तरल हाइड्रोजन टैंक है, तो इसकी कैपेसिटी कितनी है? इसकी कैपेसिटी है 238 मीटर क्यूब। कितना? 238 मीटर क्यूब, और इसे कांडला पोर्ट से साउथ कोरिया भेजा गया है। अब साउथ कोरिया, तो ये है मैप में साउथ कोरिया। साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है? सियोल। साउथ कोरिया की करेंसी क्या है? South Korean won. और साउथ कोरिया के अभी नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? यून सुक योल। अभी ओशनिक सिटी नामक तैरता हुआ शहर साउथ कोरिया में स्थापित किया जा रहा है। अभी स्पेस एक्स ने साउथ कोरिया के सैन्य उपग्रह अनासिस 2 को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है और अपना पहला स्वदेशी रॉकेट नूरी साउथ कोरिया ने लॉन्च किया है। साउथ कोरिया के पहले स्वदेशी रॉकेट का नाम क्या है? नूरी। इसे अभी साउथ कोरिया ने लॉन्च किया। अच्छा, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? थर्टी एट्थ पैरेलल। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मराबत उत्सव कहाँ मनाया गया है? तो मराबत उत्सव ये अभी नागपुर में मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है और ये महाराष्ट्र में सिर्फ नागपुर में ही मनाया जाता है। मराबत उत्सव की शुरुआत कब हुई थी?
1885 में। अच्छा, इसको मनाया क्यों जाता है? तो इसका मुख्य उद्देश्य शहर को दुष्ट आत्माओं के हमले से बचाना है। तो मरावत उत्सव महाराष्ट्र में सिर्फ नागपुर शहर में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने आउटलुक ट्रेवलर अवार्ड्स 2022 का रजत पुरस्कार जीता है? तो अभी तमिलनाडु ने आउटलुक ट्रेवलर अवार्ड्स 2022 का रजत पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब तमिलनाडु ने जीता तो यह है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी तमिलनाडु को अगस्त मलाई में अपना पांचवा हाथी रिजर्व मिला है। तमिलनाडु सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की है। तमिलनाडु ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की है। स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में तमिलनाडु पूरे देश में नंबर वन पर रहा है। और तमिलनाडु सरकार ने आईटीआई की अपग्रेड के लिए टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ समझौता किया है। अच्छा, तमिलनाडु ने तमिल थाई बजदू को अपना राजकीय गीत घोषित किया है। तमिलनाडु में आदिपुरम त्योहार मनाया जाता है। जलीकट्टू का आयोजन भी तमिलनाडु में किया जाता है। तमिलनाडु में एक टाइगर रिजर्व है, सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। अच्छा, टी एक्स टू अवार्ड क्यों मिला था? क्योंकि यहाँ पे बाघों की आबादी दो गुना हो गई। अच्छा, पूरे देश में मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक है तमिलनाडु और खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भी तमिलनाडु टॉप पर रहा था। इतना आप तमिलनाडु के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने और उसकी रक्षा के लिए किसने यूनेस्को के साथ साझेदारी की है? तो अभी रॉयल इनफील्ड ने भारत की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देने और उसकी रक्षा करने के लिए यूनेस्को के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब यूनेस्को यानी कि United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? ऑड्रे अजोले। कौन है? ऑड्रे अजोले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैसे राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन में कोषाध्यक्ष चुना गया? तो अभी अनुराग शर्मा को राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन में कोषाध्यक्ष चुना गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कनाडा के हैलीफैक्स में हुआ है ये राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन और यहीं पे अनुराग शर्मा को कोषाध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शोधकर्ताओं की एक टीम ने भारत और किस देश में लंबी उंगलियों वाले चमगादड़ों की एक नई प्रजाति खोजी है? तो अभी शोधकर्ताओं की टीम ने भारत और श्रीलंका में लंबी उंगलियों वाले चमगादड़ों की एक नई प्रजाति खोजी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब श्रीलंका, तो ये है मैप में श्रीलंका।
श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और Sri Jayewardenepura Kotte. Colombo commercial capital है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रम सिंघे। कौन है? रनिल विक्रम सिंघे। अच्छा, इस मैप से एक क्वेश्चन बनता है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है पाक की खाड़ी, और शुद्ध हिंदी में से पाक जल डमरू मंडल कहते हैं। अच्छा, श्रीलंका ने देश में आने वाले पर्यटकों के लिए लंबा वीजा जारी करने का फैसला किया है। अर्जुन रणतुंगा को श्रीलंका के खेल परिषद के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। भारत श्रीलंका नौसैनिक अभ्यास सिलिनेक्स का नौवां संस्करण अभी विशाखापट्टनम में हुआ है। इतना आप श्रीलंका के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी आई एक रिपोर्ट के अनुसार देश में दवा उत्पादों के निर्यात में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देश में दवा उत्पादों के निर्यात में 140% की वृद्धि हुई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एकॉम एक्सप्रेस ने सही पतों की जानकारी के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो एकॉम एक्सप्रेस ने अभी सही एड्रेसेस की जानकारी के लिए व्हाट थ्री वर्ड्स के साथ साझेदारी की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। लॉजिस्टिक कंपनी है एकॉम एक्सप्रेस, इसने व्हाट थ्री वर्ड्स के साथ साझेदारी की। व्हाट थ्री वर्ड्स ये एक लंदन की कंपनी है और ये एग्जैक्ट लोकेशन को ट्रैक करती है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 2013 में। कब? 2013 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने स्टॉकहोम विश्व जल सप्ताह 2022 में सरकार के अर्थ गंगा मॉडल को बताया है? तो अभी अशोक कुमार ने स्टॉकहोम विश्व जल सप्ताह 2022 में सरकार के अर्थ गंगा मॉडल को बताया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, ये कौन है? अशोक कुमार। तो ये राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के महानिदेशक हैं। कौन है? राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहां खादी उत्सव को संबोधित किया है? तो अभी प्रधानमंत्री मोदी ने अहमदाबाद में साबरमती रिवर फ्रंट पर खादी उत्सव को संबोधित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। साबरमती रिवर फ्रंट पर प्रधानमंत्री मोदी ने खादी उत्सव को संबोधित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीएई की कृत्रिम बुद्धि संचालित प्रशिक्षण प्रणाली का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन कौन सी बनी है? तो सीएई की कृत्रिम बुद्धि संचालित प्रशिक्षण प्रणाली का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन बनी है एयर एशिया इंडिया एयरलाइन। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। सीएई क्या है? तो सीएई एक प्रौद्योगिकी पर आधारित पायलट प्रशिक्षण समाधानों का अग्रणी प्रदाता है। कौन है? प्रौद्योगिकी पर आधारित पायलट प्रशिक्षण समाधानों का अग्रणी प्रदाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश के लिए 100 मैच खेलने वाले एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो तीनों फॉर्मेट में 100-100 मैच खेलने वाले देश के एकमात्र खिलाड़ी बन गए हैं विराट कोहली। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, यानी कि विराट कोहली ने वनडे, टेस्ट और टी ट्वेंटी तीनों में 100-100 मैच खेल लिए हैं और ऐसा करने वाले ये देश के एकमात्र खिलाड़ी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने 2046 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य के लिए 2 लाख करोड़ रुपए खर्च करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है आईओसीएल ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। आईओसीएल यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसकी स्थापना कब हुई? 1959 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य। कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने पिनाका एक्सटेंडेड रेंज रॉकेट का सफल परीक्षण कहां किया है? तो अभी डीआरडीओ ने पिनाका एक्सटेंडेड रेंज रॉकेट का सफल परीक्षण राजस्थान के पोखरण में किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? समीर बी कामत। अभी इसके नए चेयरमैन बने हैं doctor Samir B Kamat. Next question है, हाल ही में रूस की परमाणु ऊर्जा कंपनी रोसाटॉम किस देश में दो परमाणु रिएक्टरों का निर्माण शुरू करेगी? तो रूस की एक परमाणु ऊर्जा कंपनी है रोसाटॉम, ये अभी हंगरी में दो परमाणु रिएक्टरों का निर्माण शुरू करेगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब हंगरी, तो ये है मैप पे हंगरी। हंगरी की कैपिटल क्या है? बुडापेस्ट। हंगरी की करेंसी क्या है? हंगेरियन फॉरेंट। और हंगरी के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? विक्टर ओरबान। कौन है? विक्टर ओरबान। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कहां के अनंगताल को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है? तो दिल्ली में है अनंगताल, इसे अभी राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में पंद्रहवां एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट कहाँ शुरू हुआ है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.